Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी questions physical education competitive exams में पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। दोस्तों, ये ओलंपिक से जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं इस वीडियो में बताया जाएगा। एंड दोस्तों, यदि Physical Education के TGT, PGT, KVS, NVS, LT के एग्जाम्स की प्रिपरेशन आप सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है। उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपनी प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं। दोस्तों, ये सीरीज नंबर इकसठ है। चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की श्रृंखला की तरफ। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक के आदर्श वाक्य में फोर्टियस का अर्थ है। दोस्तों, ओलंपिक छल्लों के नीचे ओलंपिक मोटो यानी आदर्श वाक्य सीटियस, अल्टियस, फोर्टियस का अभिप्राय होता है। क्रमशः इसको याद कर सकते हैं फास्टर, हायर, स्ट्रांगर। यानी सीटीएस का अर्थ होता है फास्टर यानी कि अधिक तेज दौड़ना, एंड अल्टियस का अर्थ होता है हायर यानी कि अधिक ऊंचा उठना, एंड फोर्टियस का अर्थ होता है स्ट्रांगर यानी कि अधिक मजबूत यानी बलवान होना। तो यहाँ पे क्या पूछा है, ओलंपिक के आदर्श वाक्य में फोर्टियस का क्या अर्थ है, तो अधिक शक्तिशाली। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। फिर है सीटीएस का क्या अर्थ है, तो क्या अर्थ है, अधिक तेज दौड़ना। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट है, ओलंपिक का उद्देश्य तीन लैटिन शब्दों में निहित है जिसमें अल्टियस का अर्थ होता है। तो क्या होता है अल्टियस का अर्थ, फास्टर, हायर, स्ट्रांगर यानी फास्टर, हायर, हायर यानी अधिक ऊंचा। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही हो जाएगा अल्टियस का अर्थ। नेक्स्ट है, ओलंपिक का लक्ष्य यानी मोटो है, क्या है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, faster, higher, stronger. Next question है कि ओलंपिक में हॉकी कब शामिल की गई। दोस्तों, ओलंपिक में हॉकी कब शामिल की गई, 1908 लंदन ओलंपिक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी ने ओलंपिक खेल के फाइनल में चौथा स्थान प्राप्त किया है? पीटी उषा, मिल्खा सिंह, ए बी दोनों, कोई नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे पीटी उषा एंड मिल्खा सिंह दोनों ने ही ओलंपिक में फाइनल में चौथा स्थान प्राप्त किया है। जैसा कि मिल्खा सिंह 1960 रोम ओलंपिक में 400 मीटर रेस में एंड पीटी उषा उन्नीस सौ चौरासी लॉस एंजल्स ओलंपिक में 400 मीटर बाधा दौड़ में चौथा स्थान प्राप्त किया है।
एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस भारतीय खिलाड़ी का नाम बताइए जिसने ओलंपिक खेलों में विभिन्न ट्रैक और क्षेत्रीय खेलों में फाइनल के लिए क्वालिफाई किया था। मिल्खा सिंह, श्रीराम सिंह, पीटी उषा, उपयुक्त सभी। तो दोस्तों यहाँ पे तीनों थे, उपयुक्त सभी यहाँ पे सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेल में खेल जो प्राचीन समय में लॉर्ड अपोलो के समय आयोजित किए गए थे। दोस्तों जैसे कि एथेंस काल में पान हेलेनिक खेल होता था जिसमें Olympic, Pythian, Isthmian and Nemean होता था। इसमें से ओलंपिक खेल जीएस देवता के सम्मान में एंड पिथियन खेल सूर्य देवता अपोलो देवता के सम्मान में एंड इस्थमियन खेल समुद्र देवता पिसिडियन के सम्मान में एंड निमियन खेल भी जीएस देवता के सम्मान में होता था। तो यहाँ पे क्या पूछा है, खेल जो प्राचीन समय में लॉर्ड अपोलो के समय समक्ष आयोजित किए जाते थे, तो कौन लॉर्ड अपोलो यानी कि सूर्य देवता के समक्ष। तो यहाँ पे आप ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, पीथियन। यानी दोस्तों पीथियन खेल जो है प्राचीन समय में ग्रीक के शांति एवं संगीत के देवता लॉर्ड अपोलो के सम्मान में छठी शताब्दी ईसा पूर्व में आयोजित किए गए थे। यह प्राचीन ग्रीस के चार पान हेलेनिक खेलों Olympic, Pythian, Isthmian and Nemean आयोजित किया जाता था, जो प्रत्येक चार वर्ष पर पीथियन खेल जो है प्रत्येक चार वर्ष पर आयोजित किए जाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन ओलंपिक खेल के पदक विजेताओं में सम्मिलित नहीं है? लिएंडर पेस, कर्णम मल्लेश्वरी, मिल्खा सिंह, अभिनव बिंद्रा। जैसा कि दोस्तों लिएंडर पेस जो है वो अठारह सौ छियानवे में, उन्नीस सौ छियानवे में लिएंडर पेस, लिएंडर पेस उन्नीस सौ छियानवे में टेनिस में कांस्य पदक जीते थे। एंड कलम कर्णम मल्लेश्वरी 2000 सिडनी ओलंपिक में भारोत्तोलन में कांस्य पदक जीती थी। एंड अभिनव बिंद्रा जी 2008 में, अभिनव बिंद्रा जी 2008 में निशानेबाजी में स्वर्ण पदक जीते थे। एंड मिल्खा सिंह 1960 रोम ओलंपिक में 400 मीटर रेस में चौथा स्थान प्राप्त किए थे। यहाँ पे क्या क्वेश्चन पूछा है कि कौन ओलंपिक खेल में पदक विजेताओं में सम्मिलित नहीं है, तो लिएंडर पेस, कर्णम मल्लेश्वरी, अभिनव बिंद्रा तीनों पदक विजेताओं में सम्मिलित है, क्योंकि मिल्खा सिंह ने कोई पदक नहीं पाया था ओलंपिक में। इन्होंने 1960 रोम ओलंपिक में 400 मीटर रेस में फाइनल में चौथा स्थान प्राप्त किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने ओलंपिक खेलों की हॉकी स्पर्धा में पहली बार किस वर्ष से भाग लेना शुरू किया और इसमें स्वर्ण पदक जीता? तो दोस्तों 1928 एम्स्टर्डम हॉलैंड ओलंपिक में पहली बार भारत ने हॉकी को हॉकी में भाग लिया और इसमें स्वर्ण पदक जीता। जबकि दोस्तों हॉकी को ओलंपिक में शामिल कब किया गया है? 1908 में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने पहली बार ओलंपिक कब ओलंपिक में कब भाग लिया? तो भारत ने पहली बार सर्वप्रथम ओलंपिक में कब भाग लिया था? तो 1900 ईस्वी में सर्वप्रथम भाग लिया था और उस समय नॉर्मन प्रिचार्ड ने भारत का प्रतिनिधित्व किया था। इसके बाद भारत ने वर्ष 1920 में छह सदस्यीय दल ओलंपिक में प्रतिभाग करने करने के लिए भेजा था। फिर 1924 में अनधिकारिक तौर पर अनआधिकारिक तौर पर 1920, 1924 में भाग लिया। फिर आधिकारिक तौर पर 1928 में भारत ने ओलंपिक में भाग लिया। सर्वप्रथम पूछेगा तो 1900 में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने हॉकी का ओलंपिक स्वर्ण पदक अंतिम बार किस ओलंपिक में जीता? तो दोस्तों अंतिम बार यह 1980 के मास्को ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता। जैसा कि दोस्तों आधुनिक ओलंपिक के इतिहास में भारत ही एक ऐसा देश है जिसने हॉकी में वर्ष 1928, 32, 36, 48, 52, 56, 64, 80 तक में लगातार आठ स्वर्ण पदक जीते, 80 तक में स्वर्ण पदक जीते। एंड 1960 के रोम ओलंपिक में रजत पदक जीता एंड उन्नीस सौ अड़सठ और उन्नीस सौ बहत्तर में कांस्य पदक जीता। और 2020 जो टोक्यो ओलंपिक होना था 2021 में हुआ है कोविड नाइन्टीन के कारण, उसमें भी भारतीय हॉकी टीम ने कांस्य पदक जीता है। तो अब तक में आठ स्वर्ण, एक रजत, चार कांस्य पदक, कुल कितने पदक हुए? बारह पदक। कुल बारह पदक हॉकी के प्राप्त हुए हैं। कितने कितने? आठ स्वर्ण, एक रजत, चार कांस्य, 2021 को मिला करके। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक का सर्वाधिक आठ बार हॉकी का खिताब निम्न में से किस देश ने जीता? तो भारत ने जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक में भारत को सर्वप्रथम स्वर्ण पदक कब प्राप्त हुआ? तो 1928 के एम्स्टर्डम हॉलैंड ओलंपिक में सर्वप्रथम हॉकी में भारत को स्वर्ण पदक प्राप्त हुआ ओलंपिक में। ठीक है, नेक्स्ट है, किस ओलंप किस भारतीय कप्तान को ओलंपिक के दौरान पहली बार जीत के स्टैंड पर चढ़ने का अवसर मिला? तो किसको मिला था? जयपाल सिंह को। जब 1928 में भारतीय हॉकी टीम ने ओलंपिक में भाग लिया था और स्वर्ण पदक जीता, उस समय भारतीय हॉकी टीम के कप्तान कौन थे? जयपाल सिंह थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2012 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों में भारत ने कुल कितने पदक जीते थे? तो दोस्तों वर्ष 2012 में भारत ने लंदन ओलंपिक में छह पदक जीते थे, कुल छह पदक, जिसमें से दो रजत और चार कांस्य पदक था, दो रजत और चार कांस्य पदक था। एंड दोस्तों 2021 में कुल सात पदक जीता हुआ है। 2021 के टोक्यो ओलंपिक में भारत का तरफ से सात पदक आए हुए हैं, एक स्वर्ण, दो रजत, चार कांस्य। एक स्वर्ण नीरज चोपड़ा भाला फेंक में, दो रजत मीराबाई चानू वेटलिफ्टर में एंड रवि कुमार दहिया कुश्ती में, और दो कांस्य, चार कांस्य लवलीना बोरगोहेन बॉक्सिंग में, पीवी सिंधु बैडमिंटन में, बजरंग पुनिया कुश्ती में, भारतीय हॉकी टीम कांस्य पदक जीते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने ओलंपिक खेलों में अब तक कितने स्वर्ण प्राप्त किया है? तो दोस्तों जैसा कि अभी तक में आठ स्वर्ण हॉकी में पाया है एंड एक स्वर्ण निशानेबाजी में 2008 में अभिनव बिंद्रा ने पाया है एंड 2021 में एक स्वर्ण पदक नीरज चोपड़ा ने भाला फेंक में पाया है। यानी अब कुल पहले नौ था, अब कुल दस स्वर्ण पदक भारत ने ओलंपिक खेलों में प्राप्त किया है। तो अभी के अनुसार दस हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय हॉकी टीम ने निम्नलिखित में निम्नलिखित ओलंपिक पदक जीते हैं, आठ स्वर्ण, एक रजत, दो कांस्य। यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, लेकिन वर्तमान के परिप्रेक्ष्य में आठ स्वर्ण, एक रजत, तीन कांस्य जीता है, ठीक है। अब पूछेगा तो आठ स्वर्ण, एक रजत, तीन कांस्य होगा, दो कांस्य नहीं। तीसरा कांस्य 2021 के टोक्यो ओलंपिक में जीता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष में भारत ने लंदन में आयोजित ओलंपिक में अपना पहला प्रमुख प्रदर्शन दिया था? तो 1948, यानी द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद वर्ष 1948 में लंदन में आयोजित हुए ओलंपिक में भारत ने अपना प्रमुख प्रदर्शन किया था, जिसमें इंग्लैंड को हराकर भारत ने हॉकी का स्वर्ण पदक प्राप्त किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक में सर्वाधिक पदक जीतने वाली महिला का नाम बताइए। तो दोस्तों वो है लरिसा लैटनिना, जिन्होंने 18 पदक जीते हैं। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, लरिसा लैटनिना 18 पदक जीती हैं, ओलंपिक में सर्वाधिक पदक जीतने वाली महिला हैं। इन्होंने कुल 18 पदक, जिसमें से 9 स्वर्ण, 5 रजत और 4 कांस्य पदक शामिल हैं। इन्होंने व्यक्तिगत रूप से 14 पदक तथा संयुक्त रूप से टीम पदक के रूप में 4 पदक प्राप्त किए हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली भारतीय महिला ओलंपिक पदक विजेता कौन है? तो कर्णम मल्लेश्वरी जी है, जो 2000 सिडनी ओलंपिक ऑस्ट्रेलिया में इन्होंने भारोत्तोलन में कांस्य पदक जीता है। भारोत्तोलन में इन्होंने कांस्य पदक जीता है उनहत्तर केजी भार वर्ग में, और ये आंध्र प्रदेश राज्य की एथलीट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ष 2012 ओलंपिक कहाँ संपन्न हुए थे? तो लंदन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिडनी 2000 ओलंपिक खेलों के लिए किसने कहा कि आज तक का सबसे अच्छा खेल है? तो इस बात को कहा था जुआन एंटोनियो समारास ने कि 2000 सिडनी ओलंपिक ऑस्ट्रेलिया जो है आज तक का सबसे अच्छा खेल है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। एंड दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और डेली बेसिस से बने रहिए दोस्तों। बेस्ट क्वेश्चनों का सीरीज चल रहा है और इसमें से साठ सत्तर परसेंट आपका क्वेश्चन आ जाएगा। एंड दोस्तों जितने भी सिलेबस में टॉपिक बचे हुए हैं उन सभी टॉपिक्स को उन सभी टॉपिक को सीरियल बाय सीरियल में पूरा करती रहूँगी। तो दोस्तों आप बने रहिए मेरे चैनल पे बेहतरीन प्रिपरेशन के लिए। तो दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मिलती है नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।